हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, स्क्रीन में लिखा हुआ है 10th English grammar practice set 2। तो अगर आप अभी तक practice set 1 को नहीं देखे हैं तो नीचे इसका लिंक दिया हुआ है, आप जाकर देख लीजिए। क्योंकि आप जितना प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन का, आपका कॉन्सेप्ट उतना ही स्ट्रांग होगा, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो चलिए 26 को ध्यान से पढ़िए। He does not know how, bracket में दिया हुआ है प्ले पियानो, ठीक है। ऑप्शन को ध्यान से देखिए, to play, can play, played, plays. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखिए ही डज नॉट नो किस Tense में दिया हुआ है, सिंपल प्रेजेंट में दिया हुआ है, how to play हो जाएगा, ठीक है, how to play. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए होगा, टू प्ले। 27 पर आ जाइए, question number 27, she has finish the work, she has finish the work. Option को ध्यान से पढ़िए, कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पर हैज लिखा हुआ है, देखिए सी लिखा हुआ है, उसके बाद हैज लिखा हुआ है, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट Tense में दिया हुआ है, तो we three लगेगा, third form of the verb, मतलब we three use होगा, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट Tense का जो स्ट्रक्चर होता है subject plus has have plus verb 3 लगता है, इसलिए फिनिश्ड हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा finished, she has finished the work. Okay, 28 पर आ जाइए, 28 को ध्यान से पढ़िए। सी कम हेयर यस्टरडे, देखिए ऑप्शन दिया हुआ है come, have come, coming, came. देखिए have come होगा नहीं, क्योंकि यहाँ यस्टरडे, यस्टरडे लिखा हुआ है, इसलिए वर्ब का सेकंड फॉर्म लगेगा कैम। इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी, कैम। ओके, 28 का जो सही आंसर हो जाएगा कैम हो जाएगा, क्योंकि यस्टरडे लगा हुआ है, इसलिए पास्ट इंडिफिनाइट Tense यूज होगा, सिंपल पास्ट Tense यूज होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 पर आ जाइए। I read a newspaper now, question number 29, read, am reading, has read, was read. देखिए वाज रीड तो नहीं होगा क्योंकि नाउ लिखा हुआ है, अभी, एट द टाइम, अभी, अभी की बात हो रही है, ठीक है। I read a newspaper now, देखिए आई के साथ हेल्पिंग वर्ब लगेगा क्योंकि अभी की बात हो रही है, मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense यूज होगा, इसलिए इसका जो सही आंसर होगा एम रीडिंग हो जाएगा। I am reading a newspaper now, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी को ध्यान से पढ़िए। Oil float on water, float होगा, फ्लोटिंग होगा, फ्लोट्स होगा या फ्लोटेड होगा। देखिए ऑयल, ऑयल क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, आप इसको गिन नहीं सकते, ठीक है। और ऑन वाटर मतलब, मतलब जनरल सेंस जो देता है या फिर जो यूनिवर्सल ट्रूथ होता है वो होता है आपको प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट Tense में, मतलब प्रेजेंट इंडिफिनाइट Tense में यूज होता है, ठीक है। तो ऑयल के साथ जो वर्ब लगा हुआ है उसमें एस या ईएस ऐड होगा, इसलिए क्या होगा, फ्लोट्स हो जाएगा, क्योंकि ऑयल अनकाउंटेबल नाउन है, सिंगुलर है, इसीलिए वर्ब भी सिंगुलर यूज होगा, फ्लोट्स यूज, इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्लोट्स होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पर आ जाइए। थर्टी वन को ध्यान से पढ़िए। वही ब्रैकेट में लिव here since में हैव बीन लिविंग होगा, वॉच लिविंग होगा, लिफ्ट होगा या हैज बीन लिविंग होगा, कौन सा इसका सही आंसर होगा। देखिए सिंस में मतलब मैं से और अभी भी, we live here since में मतलब मैं से रह रहे हैं हम लोग और अभी भी रह रहे हैं, मतलब present perfect continuous tense use होगा। देखिए ये पास्ट से लेकर प्रेजेंट तक आया और अभी भी चल रहा है, मतलब present perfect continuous tense use होगा। वही के साथ हैव यूज होगा और हैव के साथ been plus V four use होगा, मतलब verb one plus I N G. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, मतलब we have been living since May, we have been living here since May, मतलब मई से अभी तक हम लोग रह रहे हैं यहाँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर आ जाइए, इसका जो सही आंसर होगा थर्टी वन का ए हो जाएगा, ठीक है। थर्टी टू पर आ जाइए, क्या लिखा हुआ है थर्टी टू को ध्यान से पढ़िए। They not go to school tomorrow, देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर टुमारो लगा हुआ है, मतलब फ्यूचर की बात हो रही है। They not go, they will not go हो जाएगा, विल नॉट गो, ठीक है। इसका जो सही आंसर होगा will not go, they will not go to school tomorrow, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को ध्यान से पढ़िए। Water freeze at zero degree C, देखिए ये सिंपल प्रेजेंट Tense में या प्रेजेंट इंडिफिनाइट Tense में यूज होगा, ठीक है। तो वाटर अनकाउंटेबल नाउन है, वाटर अनकाउंटेबल नाउन है, इसीलिए जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा, इसलिए फ्रीजेज, ये देखिए एस लगा हुआ है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, क्योंकि जो जनरल सेंस में होता है और जो यूनिवर्सल ट्रूथ होता है वो प्रेजेंट इंडेफिनाइट Tense में यूज होता है या फिर सिंपल प्रेजेंट Tense में, ठीक है। थर्टी फोर पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को ध्यान से पढ़िए। He tear the litter the letter आ मिनट एगो, ठीक है, he tear the letter a minute ago, मतलब एगो आ गया है यहाँ पर, देखिए अगो मतलब एक मिनट पहले, ठीक है, तो सिंपल पास्ट टेंस में यूज होगा, ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वी हो जाएगा, क्योंकि we to use होगा, क्योंकि आ मिनट एगो मतलब एक मिनट पहले की बात हो रही है, इसलिए we to use होगा, मतलब वर्ब का सेकंड फॉर्म टोर, इसका जो सही आंसर हो जाएगा टोर हो जाएगा, ठीक है, मतलब उसने फाड़ा, वह क्या किया, फाड़ा लेटर को एक मिनट पहले, ठीक है। तो 35 पर आ जाइए, the man was bite by a dog. अच्छा ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, white was bite beaten beats, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कौन सा होगा, we ten हो जाएगा, ठीक है, मतलब वी थ्री यूज होगा, we three use होगा, we ten होगा, क्यों, क्योंकि पैसिव फॉर्म में दिया हुआ है। देखिए सिंपल पास्ट का जो स्ट्रक्चर होता है वो subject plus V two plus object होता है। जब इसका पैसिव फॉर्म हम बनाते हैं तो was were plus V three use होता है, तो यहाँ पर वॉच लगा हुआ है इसलिए we three use होगा, मतलब थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होगा, ठीक है, we ten use हो जाएगा, we ten. Thirty six पर आ जाइए, थर्टी सिक्स को ध्यान से पढ़िए, I finish the work just now, option में लिखा हुआ है finished, have finished, was finished, has finished. देखिए जस्ट नाउ मतलब अभी अभी जो काम है वो खत्म हुआ है, जस्ट लिखा हुआ है, जस्ट, ठीक है, मतलब to express action completed recently, इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट यूज होता है। तो आई के साथ हैव यूज होगा, I have finished, I have finished the work just now, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट यूज होगा। क्वेश्चन नंबर 37 को ध्यान से पढ़िए, he usually write in green ink, bracket में दिया हुआ है राइट, ठीक है, ऑप्शन दिया हुआ है ए में रोट, रिटन, राइट्स, विन राइट। देखिए he usually, usually word use हुआ है, मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस में दिया हुआ है, क्योंकि ये डेली रूटीन को शो कर रहा है, इसीलिए राइट्स यूज होगा। यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा राइट्स होगा, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस में दिया हुआ है, डेली रूटीन शो कर रहा है सेंटेंस में, इसीलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। ही के साथ जो वर्ब यूज होगा वो सिंगुलर वर्ब यूज होगा, और वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए वर्ब के साथ एस या ई एस ऐड किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 38 पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 को ध्यान से पढ़िए। It bracket में दिया हुआ है रैन फॉर 3 आवर्स। देखिए सेंटेंस में फॉर 3 आवर्स लिखा हुआ है, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में दिया हुआ है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है subject plus has have plus been plus V four, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। इसलिए हैड बीन रेनिंग नहीं होगा, वॉच रेनिंग नहीं होगा, वॉच रेंट नहीं होगा, हैज बीन रेनिंग होगा, क्योंकि ईट है, ईट के साथ हैज यूज होगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा हैज बीन रेनिंग, ठीक है, has been raining, it has been raining for three hours, मतलब तीन घंटे से बारिश हो रही है और अभी भी हो रही है, मतलब कोई काम पास्ट में शुरू, शुरू हुआ, प्रेजेंट तक चल कर आया और अभी भी चल रहा है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। 39 पर बढ़ते हैं। He would succeed if he try, bracket में दिया हुआ है ट्राई। देखिए he would succeed if he try, तो ट्राइंग नहीं होगा, ही है, ही के साथ क्या यूज होगा, ट्राई यूज होगा। इसका जो सही आंसर होगा option number C. Question number 40 पर बढ़ते हैं। Did he go to the market yesterday, option दिया हुआ है वेंट, गोज, गोइंग, गो। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो गो होगा, क्योंकि गो होगा, ठीक है, क्योंकि यस्टरडे मतलब पास्ट इंडिफिनाइट टेंस में दिया हुआ है, यस्टरडे लिखा हुआ है लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंस दिया हुआ है, इसीलिए वी वन यूज होगा। Did he go to the market yesterday. तो आगे बढ़ते हैं 41 पर। 41 को ध्यान से पढ़िए। If he were, sorry 41 में लिखा हुआ है if I were a bird I will fly in the sky. Option दिया हुआ है वुड, will, may, could. देखिए कुछ सेंटेंस होते हैं जो काल्पनिक होते हैं, ठीक है, अगर मैं ऐसा होता, अगर मैं वैसा होता, ठीक है, तो देखिए वेयर यूज होता है आई के साथ वेयर, आई के साथ वॉच यूज नहीं होगा, ठीक है, ही के साथ भी वेयर यूज होगा। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है if I were a bird, I will use नहीं होगा बल्कि वुड होगा। इस-, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वुड होगा, ठीक है, would. If I were a bird I would fly in the sky. देखिए अनरियल कंडीशन होता है, ठीक है, जैसे if I were a bird I would fly very high, ठीक है, if plus subordinate clause में अगर सिंपल पास्ट टेंस हो, ठीक है, तो जो प्रिंसिपल क्लॉज होगा उसमें सिंपल पास्ट ही यूज होता है, ठीक है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वुड होगा। 42 पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 को ध्यान से पढ़िए। She give the pen an hour ago. देखिए एन आवर अगो लिखा हुआ है, एन आवर अगो, ठीक है, गिव, गिव्स, गिवन या गिव, सही आंसर कौन सा होगा?
देखिए पास्ट की बात हो रही है क्योंकि अगो लिखा हुआ है, मतलब पास्ट इंडेफिनाइट टेंस में दिया हुआ है, इसलिए गिव नहीं होगा बल्कि गेव हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वी टू यूज होगा ना, she gave the pen an hour ago, ठीक है। अब 43 पर आ जाते हैं, 43 को ध्यान से पढ़िए। He ran away because he dash afraid. Option दिया हुआ है is were was am, am तो नहीं होगा, प्रेजेंट में तो नहीं जाएगा। देखिए ही रैन अवे पास्ट में दिया हुआ है, इसलिए यहाँ ही के साथ वाच यूज होगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number C. Question number 44 को ध्यान से पढ़िए, क्या लिखा हुआ है, ही ब्रैकेट में not speak to me for 5 weeks. देखिए सेंटेंस में यूज हुआ है फॉर 5 वीक्स, इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में यूज होगा। Present perfect continuous tense he के साथ हैज यूज होगा और बीन, इसीलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा हैज नॉट बीन स्पीकिंग, मतलब 5 सप्ताह से वह मुझसे बात नहीं कर रहा है, मतलब अभी भी नहीं कर रहा है। He has not been speaking, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, हैज नॉट बीन स्पीकिंग, ठीक है। 45, 45 को ध्यान से पढ़िए। दे रिटर्न ब्रैकेट में वेरी लेट लास्ट नाइट, देखिए लास्ट नाइट यूज हुआ है, लास्ट नाइट, इसीलिए वी टू यूज होगा क्योंकि सिंपल पास्ट टेंस में दिया हुआ है सेंटेंस, इसलिए रिटर्न नहीं होगा, रिटर्न्स नहीं होगा, वॉच रिटर्निंग नहीं होगा, रिटर्न हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 46 को ध्यान से पढ़िए। Why did they laugh at you, देखिए डिड यूज हुआ है सेंटेंस में, मतलब सिंपल पास्ट टेंस में दिया हुआ है और इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए वी टू यूज नहीं होगा बल्कि वी वन यूज होगा, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए इसका जो सही ऑप्शन होगा वो लाफ्ट नहीं होगा, लाफिंग नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा लाफ, क्योंकि वी वन यूज होगा, ठीक है। 47 को पढ़ते हैं, 47 में लिखा हुआ है have you ever write a letter, option दिया हुआ है रोट, रिटेन, राइट्स, बीन राइट। देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है हैव, ठीक है, मतलब हैव के साथ क्या यूज होगा, वी थ्री यूज होता है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। हैव या हैज के साथ वी थ्री यूज होता है, इसीलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा रिटेन, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि वी थ्री यूज होता है, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 48 को ध्यान से पढ़िए। He said that the sun set in the west, ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ की बात हो रही है। यूनिवर्सल ट्रूथ मतलब सिंपल प्रेजेंट Tense में यूज होता है, इसलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेट्स हो जाएगा, ठीक है। He said that the sun sets in the west, had set नहीं होगा, सेटिंग नहीं होगा, सेट नहीं होगा, ठीक है। 49 को ध्यान से पढ़िए, ब्रैकेट में दिया हुआ है स्मोक इज वेरी डेंजरस। देखिए ईच हेल्पिंग वर्ब है, इसलिए यहाँ सब्जेक्ट की जरूरत है, इसलिए स्मोक सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, स्मोकिंग हो जाएगा। स्मोकिंग इज वेरी डेंजरस, क्योंकि आई नाउन को सब्जेक्ट बनाने के लिए हमें आईएनजी फॉर्म में लाना होता है, ठीक है। स्मोकिंग इज वेरी डेंजरस, ठीक है। अब फिफ्टी, 50 को ध्यान से पढ़िए, वर्क हार्ड और यू फेल। देखिए यहाँ जो और यूज हुआ है इसका मतलब है नहीं तो, मतलब वर्क हार्ड कठिन परिश्रम करो नहीं तो फेल हो जाओगे, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा विल फेल, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।